सबी दोस्तों का बहुत-बहुत स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ MGCI संस्थान के बारे में MGCI Central India में नीट तथा JEE की प्रिपरेशन के लिए सबसे तीजी से बढ़ता हुआ संस्थान है जिसकी स्थापना श्री मुकेश जाट सर के द्वारा सन 2005 में की गई थी तो आईए जानते हैं MGCI की सिस्टम के बारे में सबसे पहले स्टूडेंट तथा पेरेंट MGCI में आकर विशेश रूप से एक्सपर्ड काउंसलिंग टीम के द्वारा एक्जाम के बारे में समझते हैं तथा जब आप उन रूप से संतुष्ट हो जाते हैं तो MGCI की सिस्टम में एडमिशन पाकर अपना इनिशल किट प्राप्त कर लेते हैं हमारी काउंसलिंग टीम यह एंशॉर करती है कि स्टूडेंट्स को एक्जाम के बारे में कम्प्लीट और अक्यूरेट इन्फरमेशन प्रोवाइट कर पाया एडमिशन किट में स्टूडेंट्स को दो टीशर्ट, स्टडी मटीरियल तथा बैक दिया जाता है इवँ यह लेकर वहाँ नेक्स टे अपने क्लास्रूम में बायोमेटरीक अटेंडेंस लगाने के बाद एंटर करते हैं वे जैसी बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगाते हैं इस अटेंडेंस का एक SMS पेरिंट के पास जाता है जिससे पेरिंट को या कनफर्म हो जाता है कि स्टूडेंट जो है क्लास में अंटर कर गया है MGCI के क्लासरूम पूर्ण रूप से सिंट्रलाइज AC के साथ नीट तथा क्लीन अवस्था में रहते हैं जिसका विशेश रूप से ध्यान दिया जाता है क्लासरूम में MGCI की एक्सपोर्ट तथा अनुपवी फैकल्टी टीम के द्वारा एक्जाम की प्रिपरेशन कराई जाती है जिसके बाद regular टेस्ट Sundays को होते हैं इन टेस्ट का रेजल्ट पेरिंट्स के पास SMS के द्वारा तथा वेबसाइट पर भी अपलूड किया जाता है जहां स्टूडेंट अपने रेजल्ट को चेक कर सकता है हर टेस्ट के बाद next day क्लास में टेस्ट का एनालेसिस किया जाता है तथा स्टूडेंट को टेस्ट में आई प्रॉब्लम्स को सॉल्फ किया जाता है संपूर्ण कैंपस CCTV सर्वेलेंस में रहता है जिससे स्टूडेंट पर ध्यान रखा जाता है आई अब हम समझते हैं MGCI के एक यूनिक फीचर के बारे में जिससे सेंट्रलाइस मोनिटरिंग सिस्टम कहा जाता है इसका मतलब यह है कि स्टूडेंट क्लास में हो या भार हो अगर वर कैंपस में है तो नीचे बैठी टेकनिकल टीम की नजर स्टूडेंट पर लगातार बनी रहती है यदि किसी स्टूडेंट को क्लास रूम में डाउट आया और वो अपने टीचर से नहीं पूछ पाता है तो एक डाउट क्लिनिक का special option हमारे पास उपस्थित रहता है स्टूडेंट रेगुलरली जाकर अपने टीचर से डाउट क्लिनिक में अपने डाउट को क्लियर करवा सकता है एवं यहाँ सेशन लगातार डेली लगते हैं संस्थान में स्टूडेंट के लिए लाइबरी फैसिलिटी भी अवेलेबल है जहां वे अपने self study पर focus कर सकते हैं classroom में चल रहे topics को वो revise करते हैं और उनमें आने वाले doubts को उसी समय पर वे टीचर से पूछ सकते हैं डिसकस कर सकते हैं और यहां बहुत ही स्वभाविक सी बात है कि जब स्टूडेंट इतनी महनत करेंगे तो nutritional food की requirement होगी तो वह MGCI के in-campus canteen में जा सकते हैं और इस प्रकार से MGCI में स्टूडेंट अपने daily routine को follow करते हुए अपने लक्ष को प्राप्त करता है एवं अपने नीट तथा J में select होने के सपने को पूर्ण कर पाता है